अग्याँ आप सभी लोग का एक नए दिन में रोट रुआ निउजिलेंड से रोट रुआ पढ़ता है ऑकलेंड से लगबग 200 किलोमेटर के करीब तो कल अपने कवर कर दिया था शाम को मनवीर पाजी आ गए थे तो उनका मैसेज आये बाई दिन में मेरे को बता के ही जाना त मेरे उठने से पहले कि मैं चाय बना के लेकर आ रहा हूं मैंने का मार पास है भाई चाय वह बना देंगे तो कहते नहीं मैंने बना लिए मैं आ रहा हूं दस मिनट में तो मैंने का चलो ठीक है आप आजाओ बैठके चाय पीते हैं बहुत ज्यादा ठंड है ऑकलेंड से बार भी में यह मैंने सबसे पहली वाली वीडियो में दिखा दिया था तो बैड बैड बना लिया अब पहली बार बैड बनाया है परमवीर को पहली बार बनाया है मेरा भी पहली बार बनाया है तो उसको परमानेंटी ऐसे छोड़ देंगे उसको मतलब अब छेडेंगे नि तो पर्मानेंट बेड मिल जाए और बार टाइम वेस्ट ना होगे तो इसको ऐसे गैसे रहने देंगे बस की चलाते वक्त फरकना पड़े कि कोई चीज दरूरा आरी है वो सेट करना पड़ेगा तो आज चलाएंगे तब पता चल जाएगा कि क्या सेट करना है क्या नहीं करना है तक यह वक्य जितने एक्ष्ट्रा थे भी मैं दिखाता हूं पूरी बैने फिट कर दिए क्योंकि हमारा समान तो इतना है नहीं दस बार दिनों की जाब से यह वैन है और अब यह कैम साइट पेड़ थी इसके हमने 55 डॉलर में क्या मिलता है कि यहां पर पूल बगएर शा बाड़ी की बैटरी अलग से चलती है तो राइति सारी डिर्यक्ट की होलता ह謝 और जल जाती है ऐससे लाइट माइक्रोव यह सब ऑगया उसको रिकमेंड नहीं करते माइक Systems अग्या इस वाल्य-जिक था कि एपना रहा Official Story का ओक तो जुके नहीं सकति tenants लिकबंएका तो यह न वाले ना दो हैं यह सेम साइज के यह दोनों इस तरफ थे इससे बंदे वे थे एक उस तरफ रखा पता है इसे रखे वे थे उसके आगे गद्दे रखे जैसे आपको याद होगा पूरा सोफा था नहीं तो उनको निकाल के आप बिछाया उपर दो एक्स्ट्रा गद्दे थे उने को यह भी जाया अब सारे जगत्दे जो हमारे पस पिल्लो दे रख उन रिंग वालोग शह कि अलग तो इसके निच्छे by इस तरा की परमानन्टी सब्सक्रान वं फिट नहीं पढ़े रहेंगे अब हम को चेड़ना ही ना इनको ऐसी रह हो क्यों कि रोज जों निकालें यह माराद है गंटा इसमें बेश्ट हो जाएगा परमवीर ने महां बेड़ बना लिया था अपना वहां दो रजाई हो और एक रजाई है रजाई तो खैर काफी गरमदी पर ठंडी बहुत हो गई भाई अभी पता चला परमवीर बोला कि यहां पर हीटर भी रखा था मैंने क को सिस्टम करके देखेंगे पर यह वाला सही है अगर बैठे हो सुवे सुवे लगा लो इसको पर प्लग में गाड़ी होनी चीए यहां पर अमवीर ने सारा सेट कर दिया सुवे उटके और हमार साथ आगे मनवीर पाजी मनवीर पाजी लेया सुवे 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 चाय बन अच्छा होट पूल के बारे हम बताया थे बाजी रोट रूवा में बहुत सा रहे हैं यह थर्मल पूल होट फूल तो यहां खोल लिया बाई बरमवीर ने समुछ से और मठी इनको इन्हीं डिबों में डालके रख देंगे वर ना गिर जाएंगे चलो बाजी डाल लो चाय भाई बैन वालों ने बोला अगर ऐसी के ऐसी वापिस नीदी अंदर से तो 500 डॉलर ले सकते हैं लिखा तो है शायद थोड़ी थोड़ी रोज गरते रहा करेंगे साब अभी मैं मन्वीर पाजी को ना गाड़ी ओन करके दिखा रहा था मैंने का यार मर्सेडीस की गाड़ी है इतना कभी चलाया भी नहीं हम लोगों ने तो वह नहीं हो रही है गाड़ी क्योंकि पावर सोर्स लगावा था तो हमको पता नहीं था तो पावर सोर्स अभी हटाया भी ओन करते हैं तो भाई अभी आगे सुबह रिसेप्शन पर इनसे मौल भाव करने कि पचपन का है तो चले जाओ बस तो हमारी खड़े 57 नंबर पर और यह कह रही है यहां शावर वगएरा यह होट पूल है यह बहुत ही बड़ा है बाई देखो यहां डंप पॉइंट है जहां पर मतलब अपना गंदा पानी फैक सकते हो तो काफी कुछ है रही इसलिए पचास डॉलर ग कुड़ा फैक सकते हो अपना किचन भी दे रखी है पर हम शावरी नहीं था वैसे तो हमको पर अभी हम जा रहे हैं होट पूल में वह कह रही है थर्मल पूल नहीं है वह बस गरम पानी है एक तरह से यहां पर तो मैंने का कोई नहीं देख लेते हैं जो भी है फिर आएंगे यहां पर जैसे इमेंज टॉलेट और शावर्स भी शायद इसी में होंगे देख क्या हूं के अंदर रहां शावर वगर अभी दिख रहे हैं चलो आजाओ भाई आगया मोट पूल में एक तरह से प्राइवेट एक कि लोग ही नहीं थैयार इस पाली केंपिंग साड़े सारे यहां पर भी 37-38 आप जितना रख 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 चलो नाते हैं बाई अमेरिका में गूमते ते ना संटी भाई हमेशा मैं पारकिंग में ले जागे मैं कहीं पर भी खड़ी कर लो पर वो कहते थे थे प्लीन जगह पर खड़ी करनी यह वरना नेंद धंग से नहीं आएगी और कल मेरे साथ हुआ मैं भूल गया वह थोड़ी वैना जुकी वी है मतलब इस तरफ आपको वैसे तो दिखेगी सिद्धी घड़ी है पर जुकी वी है परम्वीर गलती सही साइड सो गया उसको सही नीद आगी मेरे सिर में कून बर गया मैं तीन चार बार उठा रात को आज लिया मैं तो भाई ना ओट पूल चले गए फिर यहां शावर ले लिया अब तो भी आई निए वो तो कहीं पर रेस्टेशन पर बैट की यूज कर सकते हैं तो चलते हैं वह चले हैं तो भाई नाद होके तियार हो गए थे हम तो मनमीर भाई बोले मैं आपको रोट रुआ पर इखाना कि लेकर जारे में तो इनका दोखा वाल अपने बोला है रास्ते हम बना लेंगे पर बोले नहीं पर नहीं पर आटिक लागे लेकर जाओं तो वहीं जा रहे हैं कि वहीं पी जाएंगे थोड़ा गुना भी यह यह आगी बाई रोट रुआ लेक और यहां पर भ बद्व आरे है तो इस पूरे शहर के नीचे जो हैना लावा है और इतने सारे यह थर्मल फूल यह वह सारे चैर में तो वह इस लिए हैं कि मृर्ण बद्व भी आती रहती है इतनी ज्यादा तो नहीं आती पर हाँ फील कर सकते हो कि बद्वान लग रही है और लेक साइड आगे हम रोट्रुवा लेक साइड यह आगा लेक का दूसरा व्यूपॉइंट बतलब फ्रेंड अफ ता लेक यह देखो बतक तैर रही हैं पर बतक नहीं तो स्वान है बतक अब यह वाली बतक देखना अब अंदर जाएगी और पीछे पूर जाएगी उपर उठेए निज पर जादा अंदर नहीं लग रहा है तो भाई पाजी की गाड़ी ना चोरी हो गई थी कितने महीने पहले दो तिन मेने पहले यही गाड़ी चोरी हो गई थी यहां पर रोट यहां पर लगेगा अच्छा नीचे तो चलो नहीं निकलेगा निचे नहीं निकलेगा तो फिर वो पहरे से उठाएगा फिर पैर के लिचे से निकलेगा थोड़ी सी वहां वह सोचेगा चोर किया रहे यार इतना जंजट कौन करें दूसरी एक वाट चुरा लेता हूं इसको लेकर कटर लेना पड़ेगा तो चलो अभी कहां गया हम अभी सिटी में यह नहीं कहां जा रहे हैं अभी हम साउथ इं का सिटी सेंटर माल लो देखो रोटर्वा टाउन बाई यहां है हम बैलीवाल जी पे चलो बाई ऐसा केक मैंने पहली बार देखा है खर केक तो कैसी बन जाते हैं पर चैस बोड़ वाला केक वाई ओनली पो डिस्पले आई और यहां पर मैंने ओडर कर रहा है इडली संबर तक दस डॉल रगाया पांच वर फे गट यहां जाते है यहां पर अब बतानी शुबह इसे को असरा है क्यों शुबह उठते ही चाहे मठी पर चाहे समोस्टा पाजबी यहां पर यहां पर यहां पर आगे यहां बाद जी के दर्शन करे अब मसाला डोसा मुझाल अलवा अजा उसने परवमीर का साइज देख लिया है यह दस डॉलर का यह कितने का है चोदा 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 यह महंगा है फिर यार चोलो ठीक बाई वो देखो मैं को बता रहा था ना इस पूरी सिटी की निचे लावा है तो थर्मल पूल हर जोग है वो दो कितना दुआ न सब्सक्राइब है अब जा रहे है भाई हम वैन पर वापिस अपनी फिर चलते है वेलिंटन की तरफ आज तो बाई आगे अपनी कैंप ग्राउंड में थोड़ा कॉफी ओफी बना ली परमवीर ने चलो पाजी चलो जो का मिलोगे अमरीट सरो गया न्यूजीलेंड हो गया सब्सक्राइब करेंगे चलो ठीक है वाजी पहुंच आप भी रेष्ट करो पाजी की तो रात की शिफ्ट थी वाई हो सुगए बारा बज़ लिए जाब भी सोगी रेष्ट करो अब राम से हम पहुंच तोड़ी आना है चलो यार मिलते हैं दुबारा कर आज मेरे को पता च चार्जिंग में लगा दिया और एक है सैमसंग का फोन है इसमें हमने एरपोर्ट पहले दिन सिम डाली सौजी बीड़ा के साथ इसको चार्जिंग लगा कर इसका होट्सपोड बना दिया इसी से मने मैप चला दिया तो आज की पहली लोकेशन है टापवा वहां कहते है कि अगर आगे टापो में और सौम नहीं आपको लेक दिखने लग रही है न्यूजिलेंड की लार्जेस्ट लेक और जूम करूंच मैं आपके लेंग से दिखने लग गई अब देखते हैं कहीं बार्किंग मिलेगी तो ठीक है वरना लेक के किनारे किनारे ही जाना है वैसे कि यह बाई टापो में आ गए हम और यहां पर इस वैन की पार्किंग डूनना ही बहुत बड़े जंजट है यह बड़ी लेने का यही नुकसान रहता है इस साइज के हम लेते हैं तो इन गाडियों की पार्किंग में लग जाती है वो तो उसको तो कहीं पर भी लगा दो कि कोछ में риз्ट के ऊगए हॉड़े वहादा ना चल चल शिता करते हैं इसे भी वहादी निया रास्ता है पहले आप उसको रास्ता दोगे और लेफ्ट साइड में च्हड़ा रहे वंदा उसको कोई दिकत नहीं है अगर आप उसके राइट में तो आप जा सकते हो तो यहा तो ङो बहुती हम्बियार हमारी सब भरा को हुजाएगा बाइश कामपर लाइफ यह दे कव बड़ी वार्किंग है आगे काली मिल गई वह यह उपन पर देखो कितनी सबस्तय आप Business ya कंटनी है और हम को पुरा नसे ले कर वह तक के एक पार्किंग है यह इसलिए देखो हमारी तो चोटी लगरी इस पार्किंग में पर वो देखो आगे गाड़ी वाले के पीछे बांध रखिया हमारे जितनी गाड़ी तो उसके लिए तो भाई मतलब सही लेंद की पार्किंग है और केमपर लाइफ वैन लाइफ में एक चीज होती है कि यह जो और केमपर यह एक तरह से आपके दोस्त है कि यही आपकी मदद करेंगा आपको कुछ हो गया तो मतलब जब केमपिंग ग्राउंड में खड़े करते हो ना तो यह तरह से दोस्त होते हैं और जहां पर इनों लगा रख्यों ना वहां पार्किंग लगा दो आपे सही रहता है बिलकुल अब तो काफी सारे स्पोर्ट्स होंगे विजिट करने वाले ठीक है वो देको बोट आने लग रही है एक सी प्लेन भी उड़ रहा था पर काफी बड़ी लेक है यार भाई ये खर खरीदी थी भेल पूरी इसके अंदर ये सब आता है और एको चटनी का पेक्री डाता है लेक के साथ बैठे बैठे इसको खाते है थोड़े बादल से आ गए तो ठोड़ी थंड भड़ गई है बाइन निकल गए टापुआ से और ये तेखो लेक कितनी बड़ी है जलते है वेलिंटन की तरफ ये मर्सरीज मैपस है 316 किलोमेटर दिखा रही है तो बाइबो देखो ये पाड बहुत तेर शिदिखने लग रहे हैं और बरफ गिरी बड़ी है तेमपरेचर कितनी दिखा रही 6.5 डिग्री सेल्सियस यह पाड़ों की ऊपर चलाने लग रहे हैं अभी 25 किलोमेटर बाद आएगा पेट्रोल गरवाने का स्टॉप भी पाड़ो तो मैं तो कोई शेहर ही नहीं है तो भाई कलना हमको यह जो जूसी कंप्री है इन्होंने पूरी टंकी फुल करा के दी थी गाड़ी की और अभी लगभग यह मानलो 25 परसेंट तेल बचाए वस 25 यह 30 परसेंट तो अभी 30 किलोमेटर बाद आएगा तो 20 परसेंट तेल बचे पर भाई यह मानलो मेरे हिसाब से 70 लेटर से उपर ही स्कितन की होगी तो अभरेज पता चल जाएगी डीजल का प्राइस बचाए अभी तो खाली मैदान आ गए तो खाली मैदान आ गए तो पांच्छे की कह रहा है तू तस से तो सो परसेंट कम है अच्छा मेरे हिसाब से अभरेज धी डेगी 7-8, 7 तो कह रहा है तू कहبح दिए तरा चोड़ा है मैखर था 10 से निचे तू अब तू मेरे को पांच पे गहरा हूँ अब तू एक नंबर चूज कर ले ना चल एक नंबर हा बोल रहा हूँ 7 अबर को प्लेस माइनस वन चलेगा 6, ुदय के दो क्याव तो पर यूँ नहीं पताने एक्जाक टाइम तक की तना आगगी अरे जीरो जीरो कर रखा था था न ने जीरो कर रखा था न जीतना तेल डलेगा उपर तक मैं बोल रहा हूं बाई आठ थोड़ा डिफरेंस सात होना ही चाहिए चलों देखते हैं अभी 20 मिर्डबाद पता चाहिए बाई यह पहुंच गए हम पेट्रोल पंप यह थोड़ा एक ऐसे सा रहता है जो कन्वीनियन स्टोर है और हम पेट्रोल की तंक हमारी इस तरफ है डीजल यह ब्लैक वाला होता है यहां पर यहां रुक है पेट्रोल पंपे और डीजल देखो यहां पर सस्ता है पर यह इतना ही पढ़ जाता है सच बताओं तो यह है 1.95 डॉलर तो 100 रुपे के लगबग यह कह नीचे लिखा रहा है इतने लिटर बर लिया क्या लोगों ने कुछ ऐसा ही आ रहा होगा यह वाला कंबर है सबसे ठीक है भाई बर ले यहां है टंकी इसकी दरवाज़ा खोलना ही पड़ेगा यह वाला पर नहीं सकते और यह खोल दो इसको अरे वाई कैसे खुलेगा बहुत तगड़ा लोग लगा रखा है यह खुल गया इसको यहां प इसको निकालने के लिए निच्चे करना पड़ता और इसको डीजल वाले मैं ही है अरे इन दोनों में तो है ही निए और उस परमिर बुला लाया हम कैते आर इसको निकाल नहीं पा रहे है निकाल उसने एसे करा और निकाल दिया उसे लगा कोई ना इनकी सीरिस प्रॉब्लम अब यह तक 49 लेटर बर आया बरता हूं और बाई यहां मारा पे तेल आया एक 208 डॉलर का 55.65 लीटर बिल्कुल उपर तक भर दी मैंने टंग की अब देखते हैं कितने किलोमेटर चली तो अब मैं दिखाता हूं आपको कितने किलोमेटर हमारी कार चल चुकी 432 किलोमेटर जब से हमने कार लिया तब से चली है और 55 लीटर डीजल आया है अब एवरेज लिए निजी निकालते हैं बाइब आऱ गालते हैं वाही बाई रात के बजरे हैं कितने 5 am 789 वह रहे हैं लगब 70 किलोमेटर कुछ और अब डबल रोड आ गयी है Auckland के बाद 60 km तक double road थी अब Wellington से 60 km पहले double road और बड़ी smooth road होगी अब तो गाड़ यवाज भी नहीं कर रही भाई बिल्कुली smooth होगी road चलो देखते हैं आज रात कहां रुखते हैं तो आज हम free campsite ढूनने की कोश्च कर रहे हैं ये एक आगई city वाई काई नाए तो इसके बीच पे तीन-चार free campsite दिखा रहा है एप पे तो हमने सोच एक बार देख लेते हैं तीन-चार जो free वाली campsite है वो वैसे तो दो-दो-तीन दीनी vehicle खड़े हो सकते हैं उनमें क्या पता खाली हो तो देखते हैं भाई यहां लगा दिया हमने वैन अपनी ठीक है और वहां पर एक वैन और खड़ी है अब आपको दिख जाएगी और यह पार्क है थोड़ा नदी है पास में टेंपरेटर कुछ चैसात हो रहा है विज वैन में बक्का बंदे सोने लग रहे है यह बोर्ड था भाई जो हमने देखा कैम्पिंग नहीं कर सकते सेल्फ कंटेंड वीकल यहां पर दो पार्क हो सकते हैं पहला यह हो गया एक हमारा हो गया और यह सब लिखा हुआ है यह फ्री है इस पर कोई पैसे किसी को नहीं देने बाई अब यहां पर खाना तो खुदी बनाना पड़ेगा कुछ है नहीं अब अब हम बॉन कर्रहें तो बाई शुन कर दिया और यह ँसको आसे सरे चॉं कर दिये और बहुत ही जाक मारने के बाद एक एक लिख चलिया इस को आज उपमारने के अश्रू पर बंद हो खुग अर यह अपिर है अब फिर नहीं लुख रही है तो आ फिर नहीं जल रही हुग देख इसको ना दबाए रखना एसे तुम दिला ही छोड़ना ठीक है यू ले आगे दबाए रखे रखे अब चल तो पिछे के हो गया तू आख में लगेगी अब चल गी ना अब छोड़ दिया अच्छा ठीक है अब तू कर के दिला रुक मैं पकड़ता हूं चल तला ओ तो क्या अब ये वाटर काई लग हो भाग दो हो सकता है ये तो अपने ही टर का है इसका और आज अपको देग पड़ए कि तरफ ले वाशन करुक मिक्टिट नी हम इनकी प्लेट दे रख्यार यह प्लेट यूज करो फिर दोव उतना पानी बरबाद टैंक रिफिल करो इससे अच्छ पुब्लिक ट्वालेट थी मतलब ब्रिज पार करके नदी के पास है ना मैं तो 101 मेटर दूर है हम आपको तो कुछ भी नहीं देखेगा वहां कई मैं खड़ी है हमारी मैं को वह खड़ी मैं आपको दिख रहे हैं यह यह वाली अपनी वैन है दूसरे वाली बंदे की वैन है त ताला लगा था फीमेल वाली पर आया ताला तो यहां भी लगा रखा था पर बंद नहीं करके गया बंदा में भी मेरे हिसाब से जान बूझ के खुला चोड़के गया हुआ है ताकि बंदा यूज कर सकता है कोई भी आए तो पर एक टॉरेट बंद करके चले गए बिलकुल नीटन क्लीट टॉलेट थी भाई मतलब अब उमीद नहीं करोगे ऐसी जगह देख के कि भाई यहां पे भी आपको जंकल में भी नीटन क्लीट टॉलेट मिल जाएगी है सब बहार चाप रखा हो मतलब अंदर बिलकुल साफ सफाई थी भाई फर्स्ट टीशू भी यूज करने है तो आजा वीडियो एडिट कर रहा था तो चलो इस वीडियो को रखते हैं ही तक अभी हमें वेलिंटन से 50 किलोमेटर कहीं पहले हमने वैन पार्क करिये गाउं में ये और अब अब को मिलेंगे अगली वीडियो में